दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से water heater रोड्स आपको इस्तेमाल करनी चाहिए और दोस्तों क्या ये सेफ़ है। अगर दोस्तों ये सेफ़ है तो दोस्तों कितनी सेफ़ है, आपको किन किन सावधानियों का ध्यान रखना है, तो चलिए जानते हैं फुल डिटेल में। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पुराने समय से ही पानी को गर्म करने के लिए रोड का इस्तेमाल किया जाता रहा है। यह सबसे पुरानी pani garam karne के टेक्निक्स में से एक है जिसे आज भी कई जगह पे इस्तेमाल किया जाता है, जबकि आज बाज़ार के अंदर नए नए तरह के हीटर्स आ चुके हैं, इलेक्ट्रिक, गैस सभी प्रकार के हीटर जो है अवेलेबल है, लेकिन फिर भी रोड्स का इस्तेमाल बड़े स्तर पर किया जाता है। इसका सबसे बड़ा कुछ कारण है दोस्तों, चलिए जानते हैं वो कारण क्या क्या है। सबसे पहला दोस्तों ये कारण है वो है कीमत। दोस्तों इसकी कीमत जो है मात्र जो है तीन सौ से लेके पाँच सौ साढ़े पाँच सौ रुपये तक की जाती है, जिसके अंदर आपको अच्छी कंपनीज़ की, क्रोम्पटन जैसी, बजाज जैसे कंपनीज़ की भी आपको रोड्स मिल जाएंगी, जिनसे आप जो है काफ़ी सेफली वाटर गर्म कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों कारण ये है कि कई लोग ऐसे हैं जो कि बाहर आउटर सिटी में रहते हैं, अपने घर से दूर रहते हैं, या फिर दोस्तों पीजी में रहते हैं, या फिर दोस्तों अलग से कोई रूम लेके अपने काम के सिलसिले में बाहर रहते हैं। उनके लिए दोस्तों रोड जो है काफ़ी अच्छा माना जाता है। कहते हैं कि यार उससे वहाँ उनको अलग से कोई इंस्टॉलेशन नहीं करवाना पड़ता, आराम से दोस्तों आप पानी गर्म कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कुछ सावधानियों को नहीं बरतेंगे तो दोस्तों आपको जो है कुछ दिक्कतें भी सामने आ सकती हैं। तो चलिए जानते हैं वो किन किन सावधानियों को आपने ज़रूर ध्यान देना चाहिए। अगर दोस्तों आप फैमिली के साथ रहते हैं और आपके घर पे छोटे बच्चे हैं तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अपने बच्चों से इसे पूरी तरह से पहुंच से दूर रखें। और जब भी दोस्तों आपका पानी गर्म कर रहे हो तो उस समय दोस्तों अपने पानी के बिल्कुल भी संपर्क में नहीं आना है। जिस जगह पे दोस्तों आपने राड को लगाया है, पानी गर्म को आप जहाँ पे आप कर रहे हैं उसके आसपास दोस्तों आपने बिना चप्पल के बिल्कुल भी नहीं आना है, जिससे दोस्तों अर्थिंग के कारण जो है आपको किसी प्रकार की समस्या देखने को मिल सकती है। पानी को गर्म करने के लिए रोड का इस्तेमाल करते समय एक बात का खास ध्यान रखें कि जब भी आप पानी को लगा रहे हैं या पानी को उठा रहे हैं उस समय दोस्तों स्विच जो है बंद होना चाहिए और प्लग भी जो है स्विच से निकला होना चाहिए, जिससे आपको किसी तरह कोई समस्या देखने को नहीं मिलेगी। अगर हम बात करते हैं आपको कौन सी राड लेनी चाहिए तो दोस्तों आप जो है कुछ कंपनीज़ की रोड्स की तरफ जा सकते हैं, जैसे क्रॉम्पटन या बजाज की, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारी कंपनीज़ भी जो है इस राड्स में डील करती हैं और काफ़ी नए नए जो प्रोडक्ट लाती हैं और जिनके ऊपर सेफ्टी के ऊपर जो है काफ़ी अच्छे से काम किया जाता है। तो मैं तो दोस्तों आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप क्रॉम्पटन की या बजाज की आप ले सकते हैं, जिसके लिंक्स दोस्तों मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप चाहे तो इन्हें वहाँ जाकर खरीद सकते हैं। वहीं पे दोस्तों बाज़ार के अंदर काफ़ी सारी लोकल कंपनीज़ की जो है राड्स भी आती हैं, जो कि दोस्तों आमतौर पर जो लोकल मैन्युफैक्चरर द्वारा बनाई जाती हैं, लेकिन उसके अंदर सेफ्टी रेगुलेशंस का कोई भी ध्यान नहीं रखा जाता। तो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ब्रांड की ही रॉड्स प्रेफर करें अगर आप घर पे अपनी फैमिली के लिए और पर्सनल यूज़ के लिए उसे ले रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।